तो हेलो भाई, लगभग एक या फिर दो महीने के बाद मैं वीडियो शूटिंग कर रहा हूँ। आज के इस वीडियो में बिल्कुल भी मैं आपको बोरिंग नहीं करूँगा, सीधा मुद्दे पर आ जाते हैं। इसका फुल इंजन हम रिबिल्ड करने वाला है, बिल्कुल नट से लेकर बोल्ट तक, कैसे हम pulsar 220 के इंजन बी एस थ्री या फिर बी एस फोर बी एस जो भी हो, तो आप रिबिल्ड कर सकते हैं घर पे, बिल्कुल ईजी। जो भी टूल्स वगैरह है आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। कलर करें या फिर आप स्टिकरिंग जॉब करें, वो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करो, मैं पहले ही बोल देता हूँ। और माफ़ी चाहता हूँ भाई, एक महीना दो महीने के बाद मैं वीडियो स्टार्टिंग कर रहा हूँ। तो चलो गाइस आज का वीडियो शुरू करते हैं। pulsar 220f का इंजन रिबिल्ड प्रोसेस अभी अभी आप देख लो। आ, पिछले वीडियो में आपने इंजन का ओपनिंग प्रोसेस देखा था, ठीक है। आज इस वीडियो में इंजन आप रिबिल्ड करेंगे और मोस्ट प्रोबेबली आज bike को हम स्टार्ट करके भी देख चेक कर लेंगे bike हमने सही से बनाया कि नहीं। सो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं।
सो सबसे पहले हम इसके इंजन का प्रोसेस दिखाने वाले हैं। देखो ये है pulsar 220f का इंजन, इसमें सब कुछ मैंने बिल्कुल सुपर क्लीन कर दिया, देख सकते हैं मैं आपको बिल्कुल पास से दिखा रहा हूँ। और इसमें आधा इंजन हम करने वाले हैं क्योंकि इसका जो उस साइड का इंजन है, मतलब इसका जो क्रैंक केस ओपन हमने नहीं किया क्योंकि इसका जो क्रैंक है वो सही है, अदरवाइज हमको ये वाला चेम्बर ओपन करना पड़ता। हल्का सा प्ले है बट ये चल जाएगा, बट ऊपर नीचे जो प्ले है वो नहीं है, इस रीजन से हम इसका ये वाला मेन चेम्बर नहीं खोल रहे हैं, अदरवाइज मेन चेम्बर खोल के क्रैंक को रिपेयर करना पड़ता है। क्रैंक रिपेयरिंग का प्राइस लगभग पंद्रह सौ रुपया मान के चलिए। सो टू ट्वेंटी आपके इंजन के लिए हमने न्यू सिलेंडर हेड किट मंगा है, देख सकते हैं। इसका प्राइस दिखा देता हूँ, इसका एक्चुअली प्राइस ने कंपनी ने कार्ड रखा है। इसका पार्ट नंबर देख सकते हैं D K one zero one six two five. अभी दो हज़ार बीस का जो प्राइस चल रहा है three thousand one hundred twenty rupees, तीन हज़ार एक सौ बीस रुपये इसका एम आर पी है। एक्चुअल एम आर पी यही है। और इसका हम सिलेंडर हम दिखाने वाले हैं टू ट्वेंटी एफ का ओरिजिनल सिलेंडर किट, और ये बी एस फोर वाला है, बी एस थ्री में लग जाएगा, ठीक है। तो इसके अंदर कुछ नहीं रहता है। तो मैं आपको अनबॉक्सिंग करते दिखा रहा हूँ, इसको मैंने खोला भी नहीं है अभी तक। तो ये है टू ट्वेंटी एफ का पूरा ब्रांड न्यू सिलेंडर किट, देख सकते हैं। बिल्कुल कंपनी में स्टैंडर्ड फिटिंग है, देख सकते हैं। तो इसका हम रिंग को अगर निकाल के देख लेते हैं। देखो ये देखो लिखा है ना B S four cylinder kit, इसके अंदर स्टॉक आया था, उसका कंडीशन ऑलरेडी पहले बोर ही किया हुआ था। तो फिर से बोर करूंगा ना तो भाई इतना खर्चा करने का वो वर्थ नहीं, क्योंकि वो धुआं दे देगा दो तीन दिन बाद, दो तीन महीने के बाद, क्योंकि उसका पहले से बोरिंग किया हुआ था। तो सेकंड बोरिंग मत करो, इसलिए मैंने डिसाइड किया कि इसको न्यू सिलेंडर किट इसमें लगाया जाता है और इसका पावर भी बहुत बढ़िया मिलेगा। तो ये है इसका देख सकते हैं पिस्टन, कितना बड़ा पिस्टन है भाई, दो सौ बीस सीसी का इंजन है भाई, तो पिस्टन तो बड़ा होगा ही, इसमें देख सकते हैं पूरा स्टैंडर्ड फिटिंग है। इसमें एग्जॉस्ट और इसमें रिंग एक्चुअली कंपनी से फिटिंग किया हुआ था। तो रिंग का जो पोजीशन है, मतलब इनलेट एग्जॉस्ट किस जगह पे रखना है, top one top two ring, ring का सेटिंग कैसे करते हैं वो मैं आपको दिखाऊंगा फिर से। तो इसको साइड में रखते हैं। सो इस नेक्स्ट आइटम है पूरा क्लच हाउसिंग के असेंबली हम न्यू डाल रहे हैं, इसको हम रिपेयर वगैरह कुछ नहीं कर रहे हैं। रिपेयर हम करने वाले थे, इसका जो ओल्ड हाउसिंग था रिपेयर करने वाले थे, मैं आपको दिखा दूँ हाउसिंग किसे कहते हैं। और इसका बॉक्स एक्चुअली मेरे पास खो गया है और इसका एम आर पी है लगभग आपको सोलह सौ या फिर सत्रह सौ रुपीज़ के अंदर मिल जाएगा। और इसके अंदर दोनों चीज़ मिलता है, इसके साथ ये असेंबली तो मिलता ही है, प्लस ये वाला जीपी पेन मतलब प्राइमरी गियर भी मिलता है, ठीक है। तो अगर प्राइमरी गियर में निशान पड़ चुका, मेरे केस में निशान पड़ चुका था, तो इसलिए पूरा हाउसिंग हम चेंज कर रहे हैं। एक्चुअली ये रिपेयर हो जाता है, एक्चुअली इसमें प्ले हो जाता है और ये रिपेयर हो जाता है। और मैंने रिपेयर नहीं किया क्योंकि इसके अंदर ये वाला जो ग्रुप देख रहे हैं इसमें और इसमें निशान पड़ गया था तो इसमें अभी ये ब्रांड न्यू है। अभी आपका bike है सौ सौ साई साई करेगा। अगर आपने प्राइमरी गियर इसमें निशान पड़ जाएगा तो साई साई करेगा। अभी ये ब्रांड न्यू मैं लगा रहा हूँ, इसका पूरा सेट लगा मतलब लगभग सत्रह सौ रुपये के अंदर मिल जाता है, देखते हैं पूरा ब्रांड न्यू रहता है। इसमें हम चेंज कर रहे हैं सीजर गियर, इसका इसका भी डब्बा मेरे पास है नहीं। इसका एम आर पी लगभग साढ़े तीन सौ बार फोर फिफ्टी के अंदर मिल जाता है सीजर गियर, देख सकते हैं ब्रांड न्यू पीस। इसका ये खत्म हो चुका था। अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा ना इसका पल्सर का, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा कि क्या चीज़ें खराब होने वाला था, उसके इसमें मैंने बहुत सारा नॉलेज दिया है। तो ये तो फिटिंग वाला वीडियो है, हम न्यू डाल रहे हैं। इसका प्राइस लगभग वही मैंने बोल दिया। नेक्स्ट इसका टाइमिंग चेन पैड, ये तो आपको डालना ही है हंड्रेड परसेंट। और इसका प्राइस देख लो नाइन्टी एट, सिर्फ नाइन्टी एट रुपीज़ भाई, मतलब बहुत सस्ता है Pulsar 220 का। और ये दो हज़ार इक्कीस का मैन्युफैक्चरिंग पैकेज है, I think अभी बढ़ गया होगा, लगभग हंड्रेड रुपीज़ मान के चलो। ये आपका टाइमिंग चेन गाइड, ये है ऑब्वियसली टाइमिंग चेन, देख सकते हैं इसके एम आर पी देख लो टू ट्वेंटी एट रुपीज़, दो सौ अट्ठाईस रुपये, दो सौ तीस रुपये मान के चलो। और इसका दो हज़ार इक्कीस का मैन्युफैक्चरिंग डेट है। ये टाइमिंग चेन, ये भी ब्रांड न्यू हम डाल रहे हैं। नेक्स्ट हम पूरा क्लच असेंबली न्यू डाल रहे हैं, मतलब ब्रांड न्यू फिटिंग, कोई क्लच प्लेट्स का लोचा नहीं। इसका हम एम आर पी दिखाया था। पार्ट नंबर आप यहाँ पर नोट कर सकते हैं, ये दो सौ, ये करंट, और ये करंट देख सकते हो दो सौ, दो हज़ार बाईस का है, Pulsar 220 है, क्लच असेंबली C L U complete जो है, तो ये है देख सकते हैं। और इसे कहते हैं क्लच असेंबली। इसका प्राइस है लगभग, वो है लगभग देखो सोलह सौ सात रुपये। इसके अंदर clutch plates, holder plates, bolt on वगैरह सब कुछ कसा हुआ मिलता है, मतलब कंपनी से मिलता है फिटिंग, कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। तो ये है क्लच असेंबली, देख सकते हैं पूरा ब्रांड न्यू पीस, और ये ऑयली ऑयली हुआ है। एंड गाइस बात करें इसके हेड की, इसका दोनों वेल्व और इसका दोनों वेल्व और ऑब्वियसली इसका दोनों गाइड, इसके अंदर गाइड रहता है, ठीक है। दोनों गाइड, दोनों वेल्व बिल्कुल नया लगाया है हमने। और इसका अंदर, इसके अंदर देख सकते हैं ऑयल सील, वो भी नया लगाया हमने। और इसका लेवल मशीन में जाकर पूरा फेस करा है इसको, पूरा लेवल करा दिया है हमने। और इसका दोनों वेल्व देख सकते हैं बिल्कुल ब्रांड न्यू है। और दोनों जो थ्रेड थोड़ा सा डैमेज था उसको हमने न्यू कर दिया। और बताने वाला हूँ इसका जो खर्चा है वो लगभग आपका दोनों वेल्व और फिटिंग से लेकर लगभग आपका वही छः सौ साढ़े छः सौ रुपीज़ के अंदर फिटिंग हो जाता है, मतलब कंप्लीट हो जाता है पूरा, ऐसा पूरा हेड का काम हो जाता है। और गाइस इसका जो कैम शाफ्ट है वो हमने पिछले वीडियो में बताया था, इसका हम बिल्कुल भी कुछ नहीं कर रहे, ये चल जाएगा कि इसका जो बियरिंग वगैरह है। एक्चुअली कैम शाफ्ट में क्या होता है, इसमें ये वाला प्रॉब्लम होता है, ये फेसिंग, इसकी वजह से पूरा कैम शाफ्ट हम चेंज करना है और इसका बियरिंग में प्ले आता है, बट इसका बियरिंग में हल्का सा प्ले चल, चल जाएगा। और जो मेन बियरिंग इसमें भी हल्का, हाँ इसमें कोई प्ले नहीं, इसमें कोई प्ले नहीं है, बिल्कुल स्मूथ है। और इसका ये वाला टीथ है ये भी बिल्कुल सही है। तो हमको इसमें कुछ भी नहीं करना है। इसका पैसा बच के इसका प्राइस रहता है लगभग वही पता नहीं मुझे, लगभग मान के चलो सोलह सौ सत्रह सौ रुपये तो हो ही जाएगा पूरा कैम शाफ्ट का लेके। हम जो ओरिजिनल है वही लगा रहे हैं, ये बिल्कुल बिल्कुल ओरिजिनल है, ठीक है। इसमें फेसिंग वगैरह देखो बिल्कुल स्मूथ है, कोई भी इसमें है नहीं, तो इसको हम ऐसे ही कर रहे हैं।
और नेक्स्ट जो मोबाइल पंप है वो हमने बिल्कुल खोल के अंदर से बिल्कुल चकाचक से क्लीन कर दिया है, देख सकते हैं पूरा ब्रांड न्यू पीस कर दिया है। और इसके वजह से हमने चेक कर लिया, बिल्कुल स्मूथ काम करा है, बिल्कुल स्मूथ काम करा है। अब इसमें अंदर मोबाइल जाएगा तो ये स्मूथ हो जाएगा। इसको हम देख सकते हैं पूरा फिक्स कर दिया बिल्कुल। तो ये हम स्टॉक का ओरिजिनल ही लगा, मतलब स्टॉक ही लगा रहे हैं, इसको हम चेंज नहीं कर रहे हैं। तो पूरा कहानी समझ में आ गया। अब इसका दोनों सेंसर डैमेज है, इसमें ये वाला जो दो सेंसर एक और इस मोबाइल के नीचे रहता है उस चेम्बर में, वो सेंसर डैमेज है, उसको हम ओल्ड ही लगा रहे हैं, बाद में हम इसको चेंज कर रहे हैं। वो मुझे मिला नहीं तो हम वो चेंज कर रहे हैं। तो चलिए इसका इंजन का रिबिल्ड प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम इसका हेड सिलेंडर बिठाएंगे, देख सकते हैं। और इसको बिठाने से पहले इसका हम पिस्टन यहाँ पे इंस्टॉल करने वाले हैं। और मैं आपको बताने वाला हूँ कि इसका रिंग पिस्टन का गैपिंग कहाँ पर रखना पड़ेगा। और रिंग जो है इसमें पहले से लगा हुआ है, कंपनी से ही है। और इसका कंपनी देख सकते हैं, जो कंपनी बजाज कंपनी यूज़ कर रहे हैं वो है उषा कंपनी का पिस्टन और रिंग, ठीक है। उषा आप अलग से ले सकते हैं। तो, तो पिस्टन रिंग के लेके भाई बहुत सारा कन्फ्यूजन है। तो मैं जिस तरह से फिटिंग करता हूँ देखो, तो इसमें देखो एक ही इसमें निशान, इसमें दो निशान आता है एक्चुअली, इसमें एक ही निशान दिया हुआ है, मतलब ये वाला आपका एग्जॉस्ट, मतलब जो ये आपका साइलेंसर टाइप लगेगा। और इसके आप अपोजिट हो गया इनलेट, मतलब इसमें कार्बोरेटर लगेगा। सो इसमें देखो कितना रिंग है, एक दो, टॉप वन टॉप टू, और नीचे देखो ऑयल कंप्रेशन रिंग जिसे बोलते हैं। और नीचे वाला देख सकते हैं दो पतले पतले रिंग है और उसके बीच में एक जाली वाला रिंग है। तो नीचे तीन रिंग रहता है, ऑयल कंप्रेसर रिंग से बोलते हैं, मतलब आपका धुआं bike दे रहे हैं तो ये कंट्रोल कंट्रोल करता है आपका ऑयल। और ये वाला दो मेन रिंग होता है। तो सबसे पहले आपको सेटिंग दिखाने वाला हूँ किस पोर्शन पे रखना पड़ेगा। तो सबसे पहले देखो ऊपर में जो देखो टॉप वन लिखा हुआ है, देखो टॉप वन लिखा हुआ है, टॉप वन, और ये वाला जो दूसरा रिंग है इसे कहते हैं टॉप टू, मतलब ऊपर से एक टॉप वन और नीचे वाला टॉप टू, जो मोटे मोटे रिंग आता है वो उसके बाद कर रहा हूँ। तो सबसे पहले ये वाला जो ब्लैक सरफेस देख रहे हैं और ये वाला जो ब्लैक सरफेस देख रहे हैं, इसका ओपनिंग पीस में पिस्टन का रिंग आपको नहीं रखना है। मतलब इसका जो ओपनिंग देख रहे हैं ये वाला देख सकते हैं ओपनिंग, इस सरफेस पे और इस सरफेस पे हम नहीं रखने वाले, क्योंकि इस सरफेस पे सबसे ज़्यादा फ्रिक्शन होता है इस दो सरफेस पे। तो सबसे पहले हम किस देखेंगे, देखो ये वाला एग्जॉस्ट हो गया, एग्जॉस्ट के लेफ्ट साइड इस पोर्शन पे, ये ये वाला सामा पोर्शन पे इसका जो ओपनिंग है वो हम रखने वाले हैं। ये देखो तो एक पोर्शन इस तरह का हो गया, ये वाला एग्जॉस्ट है, इसके लेफ्ट साइड में ये वाला इस पोर्शन पे हमने टॉप वन जो है देख सकते हैं टॉप वन इसको ओपनिंग रखा है। सिंपली उसके ऑपोजिट मतलब इस पोर्शन पे इनलेट वाले के इस साइड में, इनलेट वाले पे राइट साइड में आपका टॉप टू जो रिंग है ये वाला, ये वाला जो टॉप टू रिंग है देख सकते हैं, ये ये वाला टॉप टू रिंग, इसको ओपनिंग हमने यहाँ पे रखा है। देखो ये थोड़ा साइड कर देते हैं, इस सरफेस के ऊपर नहीं होना चाहिए, हमने देखो इस पोर्शन पे रखा है। तो टॉप वन इधर रख दिया, टॉप टू इधर रख दिया, ठीक है। अभी नीचे वाला जो रिंग है ये देखो नीचे वाला रिंग देखो, पहला नंबर ओपनिंग यहाँ पे दिया हुआ है, मतलब टॉप टू का ओपनिंग यहाँ पे दिया हुआ है, टॉप जो नीचे वाला रिंग है वो यहाँ पे ओपनिंग दिया हुआ है, इसका गलत है। तो इसके ऑपोजिट तो टॉप टू हमने इस साइड रखा है, टॉप वन रखेंगे हम इस जगह पे, मतलब नीचे वाला जो ऑयल कंप्रेसर रिंग है मैं आपको दिखा रहा हूँ प्रैक्टिकल करके। तो इसको हम घुमा के सिर्फ ऊपर वाला, सिर्फ ऊपर वाला जो रिंग है वो इसको हम घुमा के इस जगह पर हम रखा है। ये वाला जो इनलेट वाला है, मतलब इसमें कार्बोरेटर लगता है, इसके लेफ्ट साइड में देखो आमने सामने ही रखा है हमने, ये देखो, ये देखो इस साइड में रखा है, देख सकते हैं। और वो जो जाली वाला रिंग है उसको मैंने ओपनिंग रखा है इस जगह पे, और जो लास्ट वाला रिंग है पतला रंगा, जो पतला वाला रिंग है लास्ट वाला, उसका ओपनिंग रखा है कार्बोरेटर के राइट साइड में, ठीक है। तो कोई भी रिंग आपस में नहीं है, तो मैं इस तरीके से पिस्टन का सेटिंग करता हूँ तो कंप्रेशन वगैरह ज़्यादा बनता है। इसे कहते हैं गॉजन पिन, गॉर्जियन पिन भी बोल सकते हो। और इसमें एक लॉक ऑलरेडी आता है इस जगह पे, ओके। तो ये तो आपका एग्जॉस्ट वाला हो गया। तो हमको इस तरीके से फिटिंग करना है, पिस्टन जो इस तरीके से रहेगा। पहले हम इसको पिस्टन को डालेंगे इस तरीके से, और इसका जो ये वाला पिन है इसको इस तरीके से लगा देंगे। और इसको पहले हम बिल्कुल अच्छे तरीके से लुब्रिकेट कर देंगे ताकि इसमें बाद में कोई प्रॉब्लम ना आए। ये देखो हमने इसको और ये एक्चुअली नया इंजन ऑयल है, इसको हम अच्छे तरीके से लुब्रिकेट कर देंगे। और लगाने से टाइम आपको किसी भी जगह पे ज़बरदस्ती नहीं करना है, बिल्कुल ईजीली जाएगा। जहाँ पे देख रहे हैं आप टाइट हो रहा है तो आपको ज़्यादा ताकत नहीं लगाना, वरना स्क्रैचेस आ जाएगा। तो इस तरह जा रहा है तो सिंपली हम इसके अंदर लगा देंगे। तो इसके अंदर पूरा अच्छे से चला गया देखो, और इस तरह से मूव कर रहा है। और इसके अंदर लॉक भी लगाना पड़ेगा, इसके लिए इसके अंदर लॉक भी लगाना पड़ेगा। सबसे पहले हम इसको और एक बार लुब्रिकेट कर देंगे। और ये बिल्कुल नया वाला है, तो एक्चुअली गाइस न्यू ऑयल है, आपको न्यू ऑयल यूज़ करना है। को इस जगह पे लॉक गिर सकता है, आपको सिंपली इस जगह पे एक टॉवल रख देना है कि लॉक भीतर तक अगर आपका कोई भी प्रॉब्लम आए ना तो आप इसमें लॉक अंदर ना चला जाए, अदरवाइज आपको फुल इंजन खोलना पड़ेगा। लॉक है वो ये रहा, इस जगह पर हमको लॉक करना है। पहले ट्राई करो हाथ से बिठा दो, इस तरीके से ये लॉक हो जाएगा। नहीं जा रहा है, अभी आप प्लास का मदद से इसको इसको अंदर लगा सकते हो। और ये आई थिंक लग गया, नहीं गया भाई, ओके। ये वाला लॉक परफेक्ट इस तरीके से देख सकते हैं बैठ चुका है। और लॉक बैठने के बाद आप क्वेश्चन को चेक कर लीजिए कि बाहर तो नहीं निकल रहा है, और बिल्कुल आपका लॉक इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुका है। अब इसके अंदर हम पैकिंग लगाएंगे और सिलेंडर हेड को बिल्कुल प्यार से इंस्टॉल करेंगे। तो ये देख सकते हैं पैकिंग इसका ज़्यादा कॉस्ट नहीं आता है, पच्चीस रुपीज़ के अंदर मिल जाता है पैकिंग। और ये बिल्कुल ओरिजिनल पैकिंग मैं आपको पैक कर दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं इसके अंदर बहुत सारा पैकिंग है और इसे कहते हैं पैकिंग ओरिजिनल। सिंपली हम इसको इस तरीके से लगा देंगे।
और लगाने से पहले आप एक काम करिए, थोड़ा सा ग्रीसिंग का यूज़ कर लीजिए। ग्रीसिंग हम इसलिए यूज़ कर रहे हैं, ये हीट होने के बाद निकल जाता है और इसलिए हम यूज़ करें क्योंकि इसको सही जगह पे पैकिंग को पकड़ के रखे देखो, और इसमें कोई भी इशू ही नहीं आएगा, मतलब एज ए ग्लू टाइप का काम करेगा, बाकी इसमें कोई भी लीकेज वगैरह कोई भी इशू नहीं आएगा। और इस होल में एक छोटा सा होल रहता है, इसमें आपको ग्रीसिंग नहीं करना है क्योंकि अदरवाइज ऑयल पास नहीं होगा। तो हल्का सा हमने ग्रीसिंग कर दिया, हल्का सा। और पिस्टन में भी ग्रीसिंग मत करो, सत्यानाश हो जाएगा। ऑयल कर देंगे थोड़ा सा, बिल्कुल भरपूर तरीके से, हम ऑयल का कमी मत कर दिए, ठीक है। अभी इसके अंदर ब्लॉक की बारी है, इसके अंदर पिस्टन ब्लॉक इंस्टॉल करते हैं। इसके अंदर हमको ऑयलिंग करना है इस जगह पे, ठीक है, जो कि आपका यहाँ पे और इस जगह पे लगेगा, इस दो जगह पे नहीं लगेगा। नीचे दो डबल पिन रहता है जो कि मैंने ब्लॉक में पहले से इंस्टॉल कर देखा है। देखो ये वाला दो डबल पिन, और इस साइड आपको जगह ही नहीं है तो इस जगह पे ही लगाना पड़ेगा आपको। और टाइमिंग चेन का देखो, ये वाला टाइमिंग चेन का होल है, तो हमको सिलेंडर देख सकते हैं, ये टाइमिंग चेन का होल है, मैच करके लगाना पड़ेगा। अभी लगाने का प्रोसेस थोड़ा सा ट्रिकी है, आपको थोड़ा सा प्रेस करके पहले इस तरीके से लगाना पड़ेगा। पहले आप पिस्टन को लगा दीजिए, जोर मत कीजिए, ये इजीली चला जाएगा इस तरीके से, और आई थिंक ये चला जाएगा इस तरीके से। अगर नहीं जा रहा है तो थोड़ा सा फिर से निकालिए और फिर से करिए, अदरवाइज रिंग आपका बेंड हो जाएगा। और ये देखो बिल्कुल इजीली चला गया। और हमारा जो ब्लॉक का इंस्टॉलेशन है परफेक्ट से हो चुका है। सो पिस्टन में हमने टॉप में ले लिया, देख सकते हैं। और ये वाला जो खांचा देख रहे हैं ये बिल्कुल सीध में चाहिए। जब मैं ये वाला पोर्शन करूँगा तो मैं आपको दिखाऊंगा। तो पिस्टन को देखो एकदम टॉप में कट चुका है और नीचे वाला असेंबली बैठ चुका है, हमने इस तरीके से बैठा दिया है।
सो गाइस इस वीडियो में बस इतना ही। मैंने इस वीडियो को लगभग देखा कि तीन घंटे के ऊपर वीडियो रिकॉर्डिंग हो चुका है, तो एक घंटे का वीडियो एडिटिंग हमने पंद्रह मिनट में किया है, तो इससे ऊपर मैं करूँगा तो भाई आधा घंटा एक घंटा आई थिंक वीडियो चला जाएगा, अगर फुल वीडियो एक ही फ्रेम में दूंगा तो। तो इससे बेटर है कि नेक्स्ट पार्ट में हम कर देंगे। तो आधा इंजन हमने ब्लॉक तो इंस्टॉल कर दिया है, नेक्स्ट हम इसका मतलब और एक पार्ट आएगा इसका फुल इंजन के ऊपर, पूरा इंजन कंप्लीट हो जाएगा। और देखता हूँ कि उस वीडियो में कितना कंप्लीट हो पाता है, तो नेक्स्ट पार्ट में देखना इसका फुल इंजन कंप्लीट हो जाएगा। आ-, आज तो हमने इतना कर दिया। सो गाइस ये वाला वीडियो अगर पसंद आता है, हाँ इस bike को आप पहले से कमेंट कर दो कि भाई इसको कलर करें वाइजर वगैरह, या फिर आप इसको हम, आ, कार्बन फाइबर में डी वाइजर लगा के रैपिंग करें। तो मेरा मन है कि रैपिंग करूं और अगर आप कमेंट करते हो तो कलर करना है तो कलर कर देंगे, वो आपके ऊपर है टोटली, तो वो टोटल आपके ऊपर है। तो गाइस मिलते हैं अगले पार्ट में, इंजन रिवील नेक्स्ट पार्ट में भी होने वाला है। जिसको कुछ सीखना है तो वीडियो को देखो, जिसको मज़े लेना है तो आप वीडियो को स्किप करके देख सकते हो। बट जिसको एक्चुअली में सीखना है, ठीक है, अभी आप वीडियो देख रहे हो, अभी आप आई थिंक आपको इंजन रिवील के ऊपर कोई भी आ, मतलब प्रॉब्लम नहीं आया होगा। बट जब आप खुद से इंजन रिवील करोगे क्या प्रॉब्लम आएगा आपके फ्रेंड के साथ, तो अगर इस वीडियो को ध्यान से देख लेना तो आपको एक आइडिया आ जाएगा कितना खर्चा खर्चा वगैरह तो मैं इस वीडियो में बता चुका हूँ। नेक्स्ट वीडियो में खर्चा वगैरह बताऊँगा कि इतना और भी कितना खर्चा आने वाला है। और लास्ट में एक टोटल बजट में बताऊँगा कि टोटल रिबिल्ड करने में कितना खर्चा आता है, टोटल मतलब एकदम एक्यूरेट वगैरह। तो यही बात है। सो ऐसे मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। और हाँ और हाँ सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक करना और प्यारे से कमेंट कर देना। So yes tata, bye bye, have a nice day.